सस्क्राइब कर लीजे हमारा यूटूब चैनल दफ्रंट और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर लीजे संगठन जैश्य मुहमद इस बात की तैयारी कर रहा है कि समंदर के रास्ते भारत पर हमला किया जाए जिस यूनिट को है जिस टीम को है जमेदारी दी गई है उसको ट्रेनिंग दी जा रही है यह खुफिया जानकारी नोसेना के पास है और नोसेना ने पूरा इंतिजाम किया है चार्ग चौबंद विवस्था है किसी भी तरह कैसी कोशिश को नाकाम कर दिया जाएगा 2008 में मुंबई पर जब हमला हुआ था तो पाकिस्तान से आतंकवादी बोर्ट से समंदर के रास्ते ही आये थे उस हमले में 160 से जादा लोग मारे गए थे कई विदेश भी थे इस लिहाज से पाकिस्तान की तरफ से समंदर के रास्ते कोई भी आतंकवादी हमला हो सकता है आशुंका को आप दरकिनार नहीं कर सकते नेवी चीफ का बयान यह बताता है कि नोसेना के नजर उधर है लेकिन पाकिस्तान के तरफ जो हल चल है सेना के तीनों अंगों के हवाले से मैं बता रहा हूँ उसको देखते वे ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान की सरकार बौकलाई हुई है और बार बार जो इमरान खान कहते हैं कि दुनिया मेरे साथ बले ही ना खड़ा हूँ कश्मीर पर हिंदुस्तान के फैसले को लेकर के कोई हिंदुस्तान का विरोध भले ही ना करे लेकिन कश्मीर के साथ पाकिस्तान आखरी वक तक रहेगा आखरी दम तक रहेगा यह बयान और कुछ नहीं है उनकी लाचारी बेबसी और बौकलाईट का नतीजा है ये अगर मसला जंग की तरफ चला गया तो याद रखें कि नूकलिर हत्यार हैं दोनों मुलकों के पास पाकिस्तान पिपल्स पार्टी के चेरमेन बिलाल भुट्टो ने इमरान खान के बारे में ये कहा है कि यह आदमी इलेक्टिड प्रधानमत नहीं है सेलेक्टिड प्रधानमत नहीं है यहाँ बार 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 बिलावल कहते हैं वो कहते हैं कि इमरान खान आर्मी की तरफ से बिठाए गए हैं सेलेक्टिड सुनके आर्मी के लोग हैं और ये सेलेक्टिड प्रधानमत नहीं है एलेक्शन जो हुआ उसको तो खारिज कर दिया गया अब इस बात की चर्चा होने लगी है कि मज़फराबाद जो पाकिस्तान के कब्से वाला पाकिस्तान के हिस्टे वाला जो जमु कश्मीर है उसकी रालधानी है उसको कैसे बचाया जाए कितना फरक आ गया है मोदी ने रातों रात किस तरीके से अपनी नीती बदल दी है और कि दोनों बेचायन से दिख रहे हैं। पाकिस्तान की एरफोस है वो लेहलद्दा के ऊपर पाकिस्तान के कबजेवले कश्मीर में सकार्दू एरबेस पर उसने अपना एक प्लेन उतारा जिसको आप कहते हैं C-130 कारगो प्लेन है एरफोस का एरफोस के बागी विमान भी सकार्द नाम दिया गया है इसमें पाकिस्तान और चीन दोनों के जो युद्धक विमाने हिस्सा ले रहे हैं जो पाकिस्तान की तरफ से J-17 और चीन के J-10 और J-11 विमान इसमें हैं और हेलिकॉप्टर भी इसमें हिस्सा ले रहे हैं तो यह जो पूरी तयारी है पाकिस्तान की तरफ तो मेरे पास कोई रास्ता बचेगा नहीं युद्ध करने के अलावा यानि कि युद्ध की गीदर भब की या धम की सी आप समझ सकते हैं यह दुनिया पर दबावत जाद है भारत के मुकाबले क्योंकि पाकिस्तान यह समझता है कि भारतार की तारीक में एक मजबूत देश है और कोई भी कारवाई होगी तो उसका बहुत मुतोर जबाब भारत देगा चीन और पाकिस्तान यह दो ही ऐसे देश हैं दुनिया में जो अलग थलग पड़ गए हैं और कश्मीर को ले करके पूरा संसार भारत के साथ खड़ा है यह हिंदुस्तान की ताकत है यह कश्मीर के मामने पर भारत ने जो कुछ भी किया है उसको दुनिया की तरफ से रजामन्दी मिली है इस बात का संकेत या सबूत आप कह सकते हैं तो पाकिस्तान के हलकों में आतंकवादी पाकिस्तान में जो पनाह लिए बैठे रहते हैं जो आतंकवादी कैम चलाते हैं वहां की सेना से पाकिस्तान के भीतर जो लोग हतास बैठे हुए हैं उनको लएकि नहीं कश्मीर के मामले पर पाकिस्तान ने कुछ नकुछ तो किया ही। लेकिन भारत जिस तरीके से लगातार अपना वजन बनाय हुए पाकिस्तान के उपर बिना कुछ बोलें और मोधी की जो डिप्लोमैसी है दुनिया के देशों के साथ लगातार आपस में बैठ रहे हैं ठाके मार रहे हैं कह रहे हैं कि हम कश्मीर के मामले को सुझा चुके हैं जो हमारा कश्मीर है उसमें हालात लगातार बहतर हो रहे हैं उससे कहीं न कहीं पाकिस्तान जो है वो अपने आपको कॉर्णर महसूस करता है कोने में धकियाया हुआ महसूस करता है और यह सब जिस्ति हैं पाकिस्तान की उसके चलते पाकिस्तान की फौच और वहां क्या तं झाल ओूआ झाल झाल